नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्तिवारी एक महोपतिक पीशन हूँ और आज मैं आप लोगों को यह जो मैं वीडियो बना रहा हूं आप लोगों के समय बहुत बड़ा आज की जो समय में सबसे ज्यादा खतरना बीमारी चले एक कैंसर और आज चार फ़रवरी को 20 कैंसर दिवस क अब पर मनाया जाता है यह ऐसा दिवस है कि इसकी हम स्कुषिन इंदा बहुत दुख का विसा है क्योंकि आज कल इतना सामाने तोर पर यह भीमारी फैले लगी है आप जिसको देखें उसको बहुत कॉमली सुन में आता है कि इसको कैंसर दे पहले बहुत कम सुने में आता थ कि हमारे परिबार में किसी इक को गारा, लेकिन आज कल इतना कॉमल हो गया है लिए कि जिसको देखें हम कैंसर से वीड़े थे तो सबसे पहले हमачеwagen Yay जान सब्सक्रार कि कैंसर क्यों होता हिं और इसके बाद कैंसर की रकता है च्रकाल क्यों सकते हैं और सबसे घ्राणा आदमी और सब्सक्राणा की नग इन्फ पर सकते हैं बिल्कुल क्योरेवल है लेकिन उसके लिए हमें कुछ परिवतन करना होगा तो यह मैं आपको बताने वाला हूं और अभी इस वीडियो में साइद में ज्यादा जानकारी ना दे पाऊं तो इसके बाद में इसको कंटिन्यू रखूंगा नेक्स्ट उसमें वीडियो म जैसे आप तो डिखा जाता है बड़े लेबिल पर लेकिन हम चोटे पैमाने पर बात करें आम आदमी की बात करते हैं तो आपके नियरस्ट दस लोगों की एक लिस्ट तयार करिए ठीक है उसमें यह देखिए कि 10 लोगों ने क्या टीटमेंट लिया था और उसका रेजल्ट क्या रहा है तो दस में से आपको मोस्ली आठनों लोगों में सुने में आ जाए कि कि इनों ने ऑपरेशन करवा लिया है और इसके बाद भी उनको रिपीट हुआ है फिर एडिशन करवा है कि मोथेरपी करवा है इसके बाद भी ठीक नहीं हुए उनकी डैथ होती है बहुत पै तो आप तो आपके आसपास पैरिफेरी में देखिए नियर इसके उससे आप एनलाइस करिए कि उन्होंने जो टीटमेंट लिया है वो सही था या गलत था ठीक है मैं किसी पैथी है किसी उसका बढ़ाई नहीं कर रहा है लेकिन यह सोचने लाइक बात है कि जो डैथ होती है तो बात पैंट फुल होती है भौत कशलमें पेशन के ज़र्फ ह tentang है कि एक अध्यातिमेंट नहीं मिलेगा जो यह हमारी अध्यमें जो चीजांट उपलब्द हैसे घ्रवेधज् Tib ket तो इसलिए कैंसर के सभी लोगों को एक बार ये चीज़ें लेते हैं साथ में तो उनको इतनी तकलिफ नहीं होगी ठीक है तो सबसे पहले हम आपको इसके जो कारण होते हैं वो बताना चाहूंगा ठीक है कि एक अब बताना चाहिए जो कारण हैं उनके अक्रण होता है ठीक है जैसे कहते हैं कि तब को खाने से टॉब्य को खाएं तमागों खा रहे हैं या श्पाइसी फूट लेते हैं ठीक है या एलकोल वगड़ इसके लिए तो इनसे कैंसर होता लेकिंग इतने हजादा लोग तमागों उनको सबhelp को तो नहीं हो रहा है या काफी लोग हैं जो इतने ह्श्व यह सब सबसे बड़ वड़ा जो कॉज होता हाँ मान। ठीक है तो आज की इतनी भागदोडी वाली लाइफ में हम लोग कैसे जी रहे हैं हमारी जो लाइफ स्टाइल जो चेंज हुई है जैसे आज हम अपने बच्चों को जो खाना दे रहे हैं सारे फास्ट फूट जो ले रहे हैं जिसमें प्रिजर्वेटिव का यूज होता है क्या है यह सारी चीज हम लोगों चो लाइफ स्टाइल में चेंज हुआ है यह सब एक कैंसर का कारण हुआ है पहले के लोगों को बहुत कम हुआ करता देलिम आजकल सबी जो जनरेशन है आजकल की वह सबी इन पर डेपेंडेंट हो चुकी है पास्पोर पर और जहां भी प् सब्सक्ति हैं रही है जो बहुत ही खतरनाग होता है यह सब चीज़ें जो फिजिकल टैमेज कर दिए वह कल अलग है लेकिन जो मांसिक तना हो होता है इसका हमारी बॉडी पे सब से दाध है ठीक है कि हमारी लाइफ स्टाइल कैसी है लोग अपनी लाइफ को कैसे जी रहे है हमारे माइंड पर कितना लैक्स है कितना हम लोग टैंशन ले रहे हैं आजकल जो जो हमारा मांसिक तनाव डिस्टर्ब हुआ है मांसिक तनाव हमारे उपर जो आया है उसकी वरसे ही कैंसर के इतने सारे और सबसे पहला कि आज हमको कुछ भी जिस छोटी सी गठान होती है कहीं और युटी में तो सबस्वसेबं अटेंशन ये आता है कि आप यह तो नहीं है और डॉक्रोस को बोल देए हैद कि आप करवाते हैं तो उसकी तो बसे गएंसर होने के चांसल बहुत जादा बड़ जाते हैं बुस्ट ली पहुत सारे केसों में ऐसा होता है कि आपकर ती पेपसी की बाद काफी दिक्कत होती है और उसके बाद कैंसर डबलप होने के चांसे बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं तो यह सब तो उसके कांड में आ जाएंगे और इसके बाद हमें अब यह वीडियो इतना इतना समय नहीं कि मैं कि उसमें सारी चीजन बता हूं इसलिए श सबसे ज्यादा पेशेंट को मानसिक ग्रूप से द्रण होना बहुत ज़रूरी है उसको मानसिक के दी तनाव रहे गए उसने सोचा कि मुझे कैंसर है और अब मैं ठीक नहीं हो पाँगा मैं मर जाओंगा डेफिनेटली कोई टीटमेंट उस पैसर नहीं होगा क्योंकि वह मा पेशेंट का बहुत ज़रूरी है पहले उसको में मोरली सपोर्ट करना है उसका मानसिक तनाव दूर करना है उसको यह विस्वास दिलाना है कि आप इस भीमारी से ठीक हो जाओगे डेफिनेटली ठीक हो सकते हो आजकल इतने एडवर्टाइज आ रहे हैं और दॉक्तर बोल तो सबसे पहले हमें इस सोच को बदलना है कि मैं ठीक नहीं हो पाँगा इसको एट्मासपियर सरांडिंग एट्मासपियर ऐसा रखना है कि पेशेंट यह सोचे कि नहीं मैं ठीक हो सकता हूं और कभी भी इसमें परिवार का एक बहुत बड़ा रोल है कि परिवार के लोग इसको कैसे एग्जस्ट कर रहे हैं कैंसर के पेशेंट को यह बहुत ज़्यादा जरूरी है तो कैंसर के जो भी पेशेंट हो उनके परिवार वालों से मेरा एक निभी देन है कि पेशेंट को कभी भी तनाव गरस्त ना होने दें और उसे हमेशा पॉजिटिव वेवेर की ल होती है निर ऐफिक हो जाते हैं मेंली जो एक काउस होता है देड का कि नर और वी हो गई है पुटिव हो गई है और एक मेंटल इचेंचन जो है यह तीन चीजह को यह knappe को कभी भी शको टैट नहीं हो सकती है किसी भी स्टेज से वह बापस आ सकता है विवस कंडिशन में आ सकता है लेकिन हमें यह तीन चीज़ों को सुदारना होगा पहले उसका इम्मुनिटी स्टॉर्म करना है सबसे इंपोर्टेंट और उसका मेंडल जो पावबार है वो बढ़ाना है मांसिक तनाव उसका दोड करना है यह दो हम कर लेते हैं तो कांसर दिवस के होने पर मैं सिर्फ एडवाइस करूंगा कि आप यह तीन चीजों को दोर करिए और पेशन को पॉजिटिव रहने का करिए और इसके बाद मैं आप लोगों को अब इसके बाद मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू रखूंगा और कैंसर क के बारे में और जान करें दूंगा और डिटेल में दूंगा कि आपको किस जगह के कैंसर होने पर क्या ट्रिटमेंट रहना है और एडिशनल आप क्या ले सकते हैं जिससे आप जल्दी ठीक होंगे और इसके आगे के लिए आप मेरे फेस्बुक पेज नवामी होमयाले को ल